आज हम बनाने वाले हैं अद्रक काली मुर्श की चाय कुछ जगे बारिश शुरू हो चुकी है कुछ नहीं हुई है लेकिन बरसात के मौसम में चाय पीने के लिए मैं आपको यह बहुत यमी सी चाय बनाना बता रही हूँ जिसके लिए मैंने लिया है एक कप पानी दूद आप अपनी इच्छा के नुसार डाल सकते हैं और यह क्रश करके ब्लैक पपर हम फ्रेश डालेंगे अद्रक का टुकडा मैंने लिया है यह आप देख सकते हैं इसको मैं कूट के डालूँगी और यह चाय पती है जो भी चाय करते हैं चाय का पैन हमने रख दिया है उसमें हम डाल रहे हैं एक कप पानी मैं आपको यह एक कप चाय बना कर बता रही हूं और अब हम अद्रक जो है उसको अच्छे से कूट लेंगे यह देखे इस टाइप से ना हम इसको अच्छे से कूट लेंगे यह देखे छोटा सा अद्रख का टुकड़ा हमने ऐसे बारी कोट लिया है बिलकुल अच्छे से, आप देखिए इस तरह से हमने कोट लिया है, मैं इसको कोट करी डालती हूं, ग्रेट करके नहीं डालती और अब हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से न उबलने देंगे पहले हम अद्रक को पकाएंगे चाय पत्ती नहीं डालेंगे जब हम देख लें कि अद्रक खौलते हुए थोड़ा टाइम हो गया है तो हम स्वाद के अनुसार इसमें शुगर एड़ कर देंगे जो भी आप लेते हैं इसमें चाय की पत्ती आधा चमस भरके हमने चाय की पत्ती डाल दी है और इसको हम बहुत नहीं खोलाएंगे ज्यादा चाय की पत्ती को नहीं उबलना है अब हम डालेंगे इसमें आधा कप दूद साथ के साथी और दूद डालने के बाद हम इसको कढ़ाएंगे आपको नुकसान नहीं करेगी आप इसको बॉयल होने की इंतिजार करते हैं और जैसे ही बॉयल होना शुरू हो जायना आप एक रश करके वन पिंच के करीब अगर आपके पास क्रश की हुई है तो वन पिंच आप काली मर्च डाल दीजे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजे शेर कीजे अपने फैमिली फ्रेंड्स में बेल आइकन प्रेस कीजे ताकि मेरी लेटस अपडेट्स आप तक पहुंच सकें और बहुत टेस्टी ये चाय लगती है अभी हम इसको खौलाएंगे और थोड आपको ये देख रहा है आप अपने ये टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी चीनी और चाय पत्ती की मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं चाय हर घर में अलग बनती है बट इस तरह से आप पीकर देखिए अध्रक का फ्लेवर बहुत अच्छा हैगा और ये देखिए चाय तयार है thank you so much for watching my recipe